Welcome to Vidya ki janani. अगर KVS/TGT की तैयारी आप कर रहे हैं तो यह ऑडियो से आपके बहुत सारे प्रश्न तैयार हो सकते हैं। बसंत भाग एक, यह आपके सिलेबस में है तो इसको ज़रूर पढ़िए, ज़रूर सुनिए। बहुत सारे प्रश्न आपके इससे तैयार हो जाएंगे क्योंकि इससे प्रश्न ज़रूर बनेगा क्योंकि आपके यह सिलेबस में है। तो बसंत भाग एक में सत्रह पाठ हैं जिनको लगाया गया है, सत्रह पाठ। और यह पाठ के जो कवि हैं और क्या है, कौन सी विधा है, उसको भी ऑडियो से जानेंगे। तो ऑडियो वीडियो दोनों बनाते हैं, तो आप ज़रूर जुड़ें, अपने दोस्तों को जोड़ लें। चलिए बसंत भाग एक से पहला पाठ जो है वह है वह चिड़िया जो। वह चिड़िया जो यह केदारनाथ अग्रवाल की रचना है। वह चिड़िया जो कविता है और यह केदारनाथ अग्रवाल की रचना है। और केदारनाथ अग्रवाल की वह चिड़िया जो से कुछ प्रश्न ऐसे भी बन सकते हैं कि चिड़िया के पंख कैसे हैं, तो वह नीले हैं। वह चिड़िया जो केदारनाथ अग्रवाल की रचना है और इससे प्रश्न बन रहे हैं कि चिड़िया के पंख कैसे हैं, तो नीले हैं। चिड़िया जल के मोती ले जाती है। चिड़िया क्या ले जाती है, तो जल के मोती ले जाती है। चिड़िया नदी के दिल को टटोलती है। क्वेश्चन बन सकता है कि चिड़िया क्या टटोलती है, तो चिड़िया नदी के दिल को टटोलती है। केदारनाथ अग्रवाल की कविता क्या है, कौन सी है, तो वह चिड़िया जो। इस तरह के क्वेश्चन आप बन जाएंगे। तो यह कविता चिड़िया के माध्यम से प्रेम और उमंग से जीने की सीख देती है। यह कविता जो यह चिड़िया जो है, यह क्या किस माध्यम से क्या देती है, क्या सीख देती है, तो यह कविता चिड़िया के माध्यम से प्रेम और उमंग से जीने की सीख देती है। नेक्स्ट है चिड़िया किसके दाने खाती है। चिड़िया जो है वह जोन्हरी के दाने खाती है। किसके खाती है, तो जोन्हरी के दाने खाती है। दाने भरे हुए थे कैसे, ये जोन्हरी के दाने जो थे वो किसके भरे हुए थे, तो जोन्हरी के दाने दूध से भरे थे। चिड़िया का स्वभाव कैसा है, तो चिड़िया का स्वभाव संतोषी है। चिड़िया का स्वभाव संतोषी है। चिड़िया का गीत कैसा है, तो मधुर है। चिड़िया का गीत मधुर है। यह बसंत भाग एक से प्रश्न बन रहे हैं। सारे प्रश्न बसंत भाग एक पाठ एक से हैं। चिड़िया कंठ खोल कर गाती है। क्वेश्चन आ सकता है चिड़िया कैसे गाती है, तो कंठ खोल कर गाती है। केदारनाथ अग्रवाल को केदारनाथ अग्रवाल को अपूर्वा रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। किसको मिला था, तो केदारनाथ अग्रवाल को अपूर्वा रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट है बचपन। दूसरा पाठ है बसंत भाग एक का दूसरा पाठ है बचपन संस्मरण है। बचपन क्या है, तो संस्मरण है। और किसका संस्मरण है, कृष्णा सोबती का। कृष्णा सोबती का संस्मरण है बचपन। और यह बसंत भाग एक के बुक में है और यह कृष्णा सोबती की रचना है बचपन। और बचपन संस्मरण है किसकी? तो कृष्णा सोबती की है। कुछ क्वेश्चन भी इससे है। पंजाबी पृष्ठभूमि दर्शाया गया है ज़िंदगी नामा में। कहाँ दर्शाया गया है? तो ज़िंदगी नामा में दर्शाया गया है और यह कृष्णा सोबती की रचना है। कृष्णा सोबती लेखिका का जन्म हुआ था बीसवीं सदी। कब हुआ था? तो बीसवीं सदी में हुआ था। सिक्का बदल गया कहानी है किसकी? तो कृष्णा सोबती की। सिक्का बदल गया कहानी है कृष्णा सोबती की। मेरी माँ कहाँ है? यह भी कहानी है और कृष्णा सोबती की। मेरी माँ कहाँ है? यह कहानी विधा है और कृष्णा सोबती की यह रचना है। सिक्का बदल गया, यह भी कृष्णा सोबती की रचना है। बचपन में लेखिका कृष्णा सोबती ने कृष्णा सोबती की मृत्यु कब हुई थी? तो 2019 में हुई थी। कृष्णा सोबती की मृत्यु कब हुई थी? तो 2019 में हुई थी। कृष्णा सोबती लेखिका शनिवार को ऑलिव ऑयल पीना पड़ता था। कृष्णा सोबती लेखिका को शनिवार को ऑलिव ऑयल पीना पड़ता था। चश्मा लगाने पर लेखिका को भाई ने चिढ़ाते हुए क्या कहा? तो लंगूर कहा। कृष्णा सोबती की रचना गुजरात पाकिस्तान से गुजरात हिंदुस्तान, जिसका समय है 2017। कृष्णा सोबती की रचना है गुजरात पाकिस्तान से गुजरात हिंदुस्तान, इसका समय है 2017। कृष्णा सोबती की यात्रा साहित्य है बुद्ध कमंडल लद्दाख। कृष्णा पूछा जा सकता है कृष्णा सोबती की यात्रा साहित्य कौन सी है? तो बुद्ध कमंडल लद्दाख या कृष्णा सोबती की यात्रा साहित्य है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट जो पार्ट है नादान दोस्त है, यह प्रेमचंद का है। प्रेमचंद का नादान दोस्त है। पाठ तीसरा बसंत भाग एक में जो तीसरा पाठ है वह नादान दोस्त है और प्रेमचंद की रचना है और यह कहानी विधा है। कहानी विधा है, प्रेमचंद की रचना है और केशव और श्यामा रहते हैं जो भाई बहन रहते हैं और यह इसमें चिड़िया की कहानी है। नादान दोस्त चिड़िया की कहानी है। इसमें क्या है? तो चिड़िया की कहानी है और नादान दोस्त प्रेमचंद की रचना है। चौथा पाठ है बसंत भाग एक में चौथा पाठ है चाँद से थोड़ी सी गप्पे। चौथा पाठ कौन सी है? चाँद से थोड़ी सी गप्पे हैं जो शमशेर बहादुर सिंह की कविता है। चाँद से थोड़ी सी गप्पे या बसंत भाग एक बुक में है और पाठ चौथा है। शमशेर बहादुर सिंह की यह कविता है। शमशेर बहादुर सिंह की कविता है चाँद से थोड़ी सी गप्पे। और 10-12 साल की एक लड़की है जिसका वर्णन इसमें किया गया है। उसके बारे में वर्णन किया गया है। और पांचवा पाठ है बसंत भाग एक में पांचवा जो पाठ दिया गया है वह अक्षरों का महत्व है। अक्षरों का महत्व है पाठ, पांचवा पाठ है अक्षरों का महत्व, जो KVS/TGT में सिलेबस के रूप में है। तो अक्षरों का महत्व यह किसका, किसकी रचना है? तो गुणाकर मूले की रचना है। गुणाकर मूले की रचना है अक्षरों का महत्व। और यह कौन सी विधा है? तो निबंध विधा है। अक्षरों का महत्व निबंध विधा है और इसमें अक्षरों की कहानी का महत्व बताया गया है और इसके अक्षरों का महत्व के रचनाकार जो हैं वो गुणाकर मूले हैं। छठवां पाठ बसंत भाग एक में छठवां पाठ दिया गया है, पार के नज़र लेखक हैं। पार के नज़र लेखक, पार के नज़र जिसके लेखक हैं ज, जयंत विष्णु नार्लीकर। पार के नज़र ले, इसके लेखक हैं जयंत विष्णु नार्लीकर। यह मराठी कहानी है। यह कौन सी कहानी है? तो मराठी कहानी है। इसका हिंदी अनुवाद किसने किया था? तो रेखा देश पांडे ने किया था। पार के नज़र का हिंदी अनुवाद किसने किया था? तो रेखा देश पांडे ने किया था। सातवां पाठ है, पहला पाठ है वह चिड़िया जो, जिसके लेखक केदारनाथ अग्रवाल हैं। दूसरा पाठ है संस, दूसरा पाठ है बचपन, जो संस्मरण विधा है और कृष्णा सोबती की रचना है। तीसरा पाठ है नादान दोस्त, जो प्रेमचंद की रचना है और यह कहानी विधा है। चाँद से थोड़ी सी गप्पे यह सम, शेर बहादुर सिंह की कविता है। और पांचवा है अक्षरों का महत्व, जो गुणाकर मूले की रचना है और यह निबंध विधा है। नेक्स्ट है जो छठवां है वो पार के नज़र, लेखक हैं इसके जयंत विष्णु नार्लीकर। और सातवां है जो सातवां पाठ है बसंत भाग एक में, वह है साथी हाथ बढ़ाना। साथी हाथ बढ़ाना, इसके रचनाकार हैं साहिर लुधियानवी। कौन से हैं इसके रचनाकार? तो साहिर लुधियानवी हैं साथी हाथ बढ़ाना के रचनाकार। और यह कौन सी रचना है? तो गीत रचना है। यह गीत रचना है साथी हाथ बढ़ाना, यह गीत रचना है। नेक्स्ट है ऐसे ऐसे के रचनाकार कौन है? ऐसे ऐसे रचनाकार जो आठवां है, पाठ आठवां है, ऐसे ऐसे के रचनाकार हैं विष्णु प्रभाकर। ऐसे ऐसे के रचनाकार कौन है? तो विष्णु प्रभाकर है। पाठ का नाम है ऐसे ऐसे, जिसके रचनाकार हैं विष्णु प्रभाकर। और यह एकांकी विधा है। एकांकी एक अंक का होता है। एकांकी विधा कैसा होता है? तो एक अंक का होता है। इसमें पात्र कुछ इस प्रकार हैं। ऐसे ऐसे में पात्र कुछ इस प्रकार हैं। मोहन है और मोहन के पिता और उसके मोहन के माँ हैं। ऐसे ऐसे के रचनाकार विष्णु प्रभाकर हैं। और ऐसे ऐसे में जो पात्र हैं वो है मोहन, और मोहन की माँ और मोहन के पिता और उसके जो मोहन है उसके पड़ोसी दीनानाथ, ये सब उसमें पात्र हैं। ऐसे ऐसे में, ऐसे ऐसे में पात्र हैं। एक बार फिर से जानिए कि ऐसे ऐसे में पात्र हैं मोहन, मोहन की माँ, मोहन के पिता और दीनानाथ जो उनका पड़ोसी रहता है। ये आठवां पाठ है ऐसे ऐसे, जिसके रचनाकार विष्णु प्रभाकर हैं और यह एकांकी विधा है। इसके पात्र हैं मोहन, मोहन की माँ, मोहन के पिता और उसके पड़ोसी दीनानाथ। नेक्स्ट है जो नौवां पाठ है वह है टिकट एल्बम। टिकट एल्बम यह भी यह नौवां पाठ है और इसके लेखक हैं सुंदरा स्वामी। इसके लेखक कौन है? तो सुंदरा स्वामी। और यह टिकट एल्बम तमिल में लिखा गया है, तमिल में लिखा गया है और इसके जो लेखक हैं सुंदरा स्वामी है। टिकट एल्बम के लेखक सुंदरा स्वामी हैं और यह कहानी विधा है। पात्र इसमें है राजप्पा, नागराजन और पार्वती। पात्र कौन है? तो राजप्पा है, नागराजन है और पार्वती है। टिकट एल्बम के लेखक हैं सुंदरा स्वामी और टिकट एल्बम तमिल में लिखा गया है और राजप्पा, नागराजन, पार्वती इसके पात्र हैं और यह तमिल में लिखा गया है। और हिंदी में किसने लिखा? तो सुमित अय्यर ने लिखा। हिंदी में इसको किसने लिखा? तो सुमित अय्यर ने लिखा। दसवां पाठ है, दसवां पाठ है बसंत भाग एक में जो दसवां पाठ है वह है झांसी की रानी। झांसी की रानी क्या है? तो यह कविता है। झांसी की रानी कविता है और किसकी कविता है? तो सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता है। सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता है झांसी की रानी। और यह झांसी की रानी कविता मुकुल संग्रह में कहाँ है संग्रहित है? तो मुकुल संग्रह में संग्रहित है। ग्यारहवां पाठ है, पाठ दस है झांसी की रानी, सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना है और यह कविता विधा है। नेक्स्ट है ग्यारहवां है जो देख कर भी नहीं देखते, जो देख कर भी नहीं देखते, पाठ का नाम क्या है? तो जो देख कर भी नहीं देखते। और यह कौन सी रचना है, किसकी रचना है? तो हेलन केलकर की रचना है। यह हेलन केलकर की रचना है और यह निबंध विधा है। कैसी विधा है? तो निबंध विधा है। हेलन केलकर की रचना और निबंध विधा है। जो देख कर भी नहीं देखते, यह कैसी विधा है? तो निबंध विधा है और यह हेलन केलकर की रचना है। नेक्स्ट है हेलन केलकर का जन्म कब हुआ था? तो 1880 में और इनकी मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, अमेरिका में हुई थी। हेलन केलकर का जन्म कब हुआ था? तो 1880 ईस्वी में हुआ था तथा मृत्यु उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में अमेरिका में हुआ था। हेलन केलकर की आत्मकथा कौन सी है? तो हेलन केलकर की आत्मकथा है story of life. Helen Keller की आत्मकथा है स्टोरी ऑफ लाइफ।
ये इम्पॉर्टेंट प्रश्न है। अब पूछ सकता है कि हेलन केलकर की आत्मकथा कौन सी है तो स्टोरी ऑफ लाइफ है। नेक्स्ट पाठ कौन सा है तो संसार पुस्तक है। संसार पुस्तक है, यह बारहवां पाठ है और यह जवाहरलाल नेहरू का पाठ है। जवाहरलाल नेहरू का पाठ है, संसार पुस्तक है। यह किसकी रचना है तो जवाहरलाल नेहरू की रचना है और यह एक पत्र है। यह क्या कौन सी रचना है तो पत्र विधा है। और पिता के पत्र पुत्री के नाम पुस्तक अंग्रेजी में लिखा गया है। पिता के पत्र पुत्री के नाम पुस्तक अंग्रेजी में लिखा गया है। इसका जो हिंदी अनुवाद है यह मुंशी प्रेमचंद ने किया। हिंदी अनुवाद किसने किया तो मुंशी प्रेमचंद ने किया। बारहवां पाठ है संसार पुस्तक है, जिसके जो रचनाकार हैं वो जवाहरलाल नेहरू हैं और यह पत्र विधा है, पत्र है। और यह क्या है तो पत्र है। तेरहवां है, पाठ तेरह है। बसंत भाग एक में पाठ तेरह कौन सा है तो बसंत भाग एक में पाठ तेरह है, मैं सबसे छोटी हूँ, मैं सबसे छोटी हूँ। कविता रचना है और सुमित्रा नंदन पंत की रचना है। किसकी रचना है तो सुमित्रा नंदन पंत की रचना है, मैं सबसे छोटी हूँ। कविता रचना है यह और सुमित्रा नंदन पंत की रचना है। मैं सब सबसे छोटी हूँ, यह कौन सी विधा है तो कविता विधा है और यह यह पाठ तेरह है, मैं सबसे छोटी हूँ और सुमित्रा नंदन पंत की रचना है। नेक्स्ट है, ये चौदह है, पाठ चौदह है बसंत भाग एक में, वह लोकगीत है। निबंध विधा है। लोकगीत क्या है तो निबंध विधा है और इसके लेखक हैं भगवत शरण उपाध्याय। लोकगीत निबंध विधा है और लेखक कौन है तो भगवत शरण उपाध्याय है। भगवत शरण उपाध्याय की रचना कौन सी है तो लोकगीत है और यह निबंध विधा है। किसी भी तरह से घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ सकता है तो ध्यान से सारे प्रश्नों को सुनिए और एक बार इसमें समझ में न आए तो दो बार ज़रूर सुन लीजिए और सारे प्रश्न बहुत आसानी से याद हो जाएंगे। तो KVS/TGT बसंत भाग एक से जो भी प्रश्न बनने वाले आसान और जिसके जिससे प्रश्न बन सकता है वो सब आपको बहुत आसानी से याद हो सकता है। अगर आप हाउस वाइफ हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल सिद्ध होगा, क्योंकि बहुत सारे वीडियो और ऑडियो बना भी चुके हैं, उसको ज़रूर देख लीजिए। और अगर हेल्पफुल लगे तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको यह कितना फ़ायदा दे रहा है। चलिए नेक्स्ट जो पंद्रहवां पाठ है उसको जानते हैं। तो बसंत भाग एक में जो पंद्रहवां पाठ दिया गया है आपके सिलेबस में वो है नौकर। नौकर पाठ दिया गया और यह नौकर कौन सी विधा है तो निबंध विधा है। नौकर कौन सी विधा है नौ तो यह निबंध विधा है।
यह किसकी रचना है? तो अनुबंध अनुबंधोपाध्याय की रचना है। किसकी है? तो अनुबंधो उपाध्याय की रचना है। अनुबंधोपाध्याय का जन्म 1917 ईस्वी में हुआ था। अनुबंधोपाध्याय का जन्म कब हुआ था? तो 1917 ईस्वी में हुआ था और इनकी मृत्यु 2006 में हुई थी। 2006 में स्वतंत्रता आंदोलन के साथ साथ सामाजिक कार्यों में, स्वतंत्रता आंदोलन के साथ साथ ध्यान से सुनिए, अनुबंधोपाध्याय का जन्म 1917 ईस्वी में और मृत्यु 2006 में हो गया था। और स्वतंत्रता आंदोलन के साथ साथ सामाजिक कार्यों में भी गांधी जी की अभिन्न सहयोगी रही हैं। कौन? तो Anubandhopadhyay. Collected works of Mahatma Gandhi का संपादन किया है किसने? तो अनुबंधोपाध्याय ने। फिर से सुनिए, collected workers of Mahatma Gandhi का संपादन किया है अनुबंधोपाध्याय ने। नेक्स्ट है वन के मार्ग में, यह सोलहवां पाठ है। वन के मार्ग में सोलहवां पाठ है, बसंत भाग एक में वन के मार्ग में यह सोलहवां पाठ है। और यह किसकी रचना है? तो तुलसीदास की रचना है और यह सवैया विधा है। वन के मार्ग में इसमें जो रचना दी गई है वो सवैया है। नेक्स्ट है जो सत्रहवां और अंतिम है, तो सांस सांस में बांस, सांस सांस में बांस, यह किसकी रचना है? तो एलेक्स एक चार्ज की रचना है। एलेक्स एक जॉर्ज की रचना है सांस सांस में बांस, सांस सांस में बांस एलेक्स एक्स चार्ज की रचना है। इस प्रकार इस प्रकार जो कुछ सामान्य बसंत भाग एक से प्रश्न बन सकते थे उसको लेके आए हैं और पाठों से जो प्रश्न बनेंगे उसको हम एक बार ज़रूर और भी लेके आएंगे। पहले हम नोट्स बना लेंगे फिर आप लोगों तक पहुंचाएंगे। और अगर आप लोगों को यह मेरा प्रयास अच्छा लग रहा है तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि सभी तक ये पहुंच जाए। KVS के लिए जो तैयारी कर रहे हैं उनके तक यह फ्री नोट्स पहुंच जाए। और ये मेरे सब बनाए हुए नोट्स हाथ के हैं और मैं आप लोगों तक पहुंचा रही हूं, तो आप लोग ज़रूर शेयर करिए और कमेंट करिए, लाइक करिए। आप पूरा सुने, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत।